हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। अभी मैंने जो आपको लास्ट वीडियो लेक्चर प्रोवाइड करवाया था उसमें हमने एरोमेटिसिटी की जो इंपॉर्टेंट कंडीशंस हैं और बेंजेनॉइड और नॉन बेंजेनॉइड aromatic compounds क्या होते हैं उसके ऊपर मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दिए थे। आज मैं हेट्रोसाइक्लिक जो aromatic compounds हैं, बहुत ही पॉपुलर कंपाउंड, इसके ऊपर भी एग्जाम में आपको प्रॉब्लम देखने को मिलता है या एग्जामिनर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दे देता है और आपसे पूछता है कि बताइए how many of the following are aromatic compound. तो मैं हेट्रोसाइक्लिक aromatic compounds के ऊपर आपको कुछ यहाँ पे टिप्स दे रहा हूँ। आप में से अगर कोई भी स्टूडेंट पहली बार मेरे इस YouTube channel chemistry by Jain sir के ऊपर विजिट कर रहा है तो जरूर मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। तो heterocyclic aromatic compounds, heterocyclic का मतलब है रिंग में कार्बन के साथ साथ कोई एक हेट्रो एटम भी प्रेजेंट होता है, जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर एटसेट्रा। तो हम यहां पर वन बाय वन एग्जांपल लेते हैं। जैसे सबसे पहले बहुत ही पॉपुलर एग्जांपल है पिरिडिन का। It is known as pyridine. ये देखिए, ये पिरिडिन है। ओके, इसको एक बार वापस मैं ड्रॉ कर लेता हूं, जिसके अंदर हम पूरी एक्सरसाइज यहां पे कर लेते हैं कि how it is aromatic, ये aromatic क्यों है, और सभी एटम्स की हाइब्रिडाइजेशन भी हम यहां पर चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये पिरिडिन है और यहां पर आप देखिए one two three four five six, इसका मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि सर नाइट्रोजन के पास ये जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, क्या ये रिंग में ये जो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है इसको इंटरफेयर नहीं करता है क्या? नो, इसकी एंट्री अलाउ नहीं है अंदर। क्यों? इसका आंसर है अगर ये लोन पेयर रिंग में गया इसका मतलब ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड को डिस्टर्ब करने की कोशिश करेगा। ये aromatic कंपाउंड कभी भी बेयर नहीं करता है। यही कारण है कि जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये lone pair of electron, lone pair of electron It is localised, localised. Localise का मतलब होता है कि ये कभी भी इधर उधर मूव नहीं कर रहा है, फिक्स पोजीशन पर है। जैसे मैं हियर एंड देयर लोकेलाइज्ड हूं या डीलोकेलाइज्ड, आंसर है डीलोकेलाइज्ड, क्योंकि मैं हियर एंड देयर मूव कर रहा हूं। बट ये लोन पेयर अपनी पोजीशन पर फिक्स है, ये कभी भी सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड के अंदर, क्लोज शेल के अंदर डिस्टर्बेंस क्रिएट नहीं कर सकता। तो lone pair of electron is localised on nitrogen only. Okay, मतलब ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, does not participate, participate in resonance. ये देखिए आप, है ना। तो यहां पर सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स का क्लोज शेल है जो ऐसे डीलोकलाइज हैं, देखिए ऐसे रिंग में घूम रहे हैं, ये मेंटेन क्लोज शेल। तो क्लोज शेल का मतलब होता है जिसके अंदर कोई भी डिस्टरबेंस क्रिएट नहीं किया जा सकता। इसका मतलब फॉलोड हकल्स रूल, ये हकल रूल को फॉलो कर रहा है। और सेकंड पॉइंट, साइक्लिक तो है ही, क्या प्लेनर है क्या? तो देखिए अगर मैं यहां पे नाइट्रोजन की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट निकालूं, ये नाइट्रोजन, तो ये सिग्मा है, ये सिग्मा है और ये लोन पेयर है। इसका मतलब यहां पर टू सिग्मा है और वन लोन पेयर है, तो सम थ्री हो गया, और थ्री का मतलब होता है sp2, मतलब नाइट्रोजन sp2 हाइब्रिडाइज्ड है। और क्या ये सारे कार्बन भी sp2 हाइब्रिडाइज हैं? यस। तो यहां पर साइक्लिक एंड प्लेनर सिस्टम बन गया, because all atoms including nitrogen, nitrogen ये sp2 हाइब्रिडाइज्ड हैं। तो देखिए ये प्रॉब्लम आपको केमिकल बॉन्डिंग में भी देखने को मिलता है कि पिरिडिन में नाइट्रोजन की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट बताइए। तो कई स्टूडेंट यहां पर एरर करके आ जाते हैं, ये लोन पेयर को मान लेते हैं कि पार्ट ऑफ रिंग है, क्योंकि डीलोकलाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रहा होगा तो गलत हो जाता है प्रॉब्लम। तो इस बात को ध्यान रखिए कि लोन पेयर यहाँ पे रिंग में इंटरफेयर नहीं कर रहा है। तो साइक्लिक प्लेनर हो गया, हकल्स रूल को फॉलो कर रहा है। इसका मतलब हम इसको किस कैटेगरी में रखेंगे? Aromatic compound.
तो this is very popular compound, aromatic compound. One more thing, lone pair. क्योंकि लोन पेयर रिंग में नहीं गया, इसका मतलब ये नाइट्रोजन अपना लोन पेयर किसी भी प्रोटॉन को या लुईस एसिड को इजीली ट्रांसफर कर सकता है। तो therefore nitrogen can transfer its electron pair to proton और एनी लुईस एसिड। ये देखिए, और यही कारण है हम इसको बोलते हैं स्ट्रॉन्ग बेस। Aromatic compounds में ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है। ऑब्वियसली एलिसाइक्लिक जो कंपाउंड्स हैं या एलिफेटिक जो नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड है उसके रेस्पेक्ट में वीक है, लेकिन अभी मैं आपको दूसरा कंपाउंड बता रहा हूं पायरॉल, तो उसके रेस्पेक्ट में इट इज स्ट्रॉन्ग बेस। तो ये एक स्ट्रॉन्ग बेस है as compare to other heterocyclic aromatic nitrogenous compound. ठीक है, तो ये क्लियर हो गया सभी को। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। देखिए ये भी बहुत ही पॉपुलर एग्जांपल है स्टूडेंट, इसको बोलते हैं पायरॉल। ये देखिए, ये मैं आपको ऐसे एग्जांपल बता रहा हूं जो बहुत ही पॉपुलर हैं हेट्रोसाइक्लिक कैटेगरी के अंदर। ये देखिए पायरॉल, इसको हम एक बार वापस ड्रॉ कर लेते हैं, यहां पर इसकी पूरी chemistry को समझ लेते हैं। ये देखिए, अब पायरॉल में यहां पर हम देख रहे हैं कि फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं, वन टू थ्री फोर, लेकिन एरोमेटिसिटी चाहिए, तो एरोमेटिसिटी को अचीव करने के लिए ये जो लोन पेयर है ये भी ऐसे रिंग में डीलोकलाइज होना शुरू कर देता है। ये देखिए ऐसे, इसका मतलब lone pair of electron here, lone pair of electron of electron on nitrogen atom, nitrogen atom is delocalized and part of six pi electron close shell. ये देखिए, ये six pi electron close shell का पार्ट है, है ना, एरोमेटिसिटी आ रही है इससे, और यही कारण है हमने इसको बोला है कि डीलोकलाइज्ड है। तो क्या यहां पर six pi electron close shell है? यस, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये lone pair of electron six pi electron close shell को मेंटेन करने में कंप्लीटली पार्टिसिपेट कर रहा है। तो ये तो पहला पॉइंट हो गया Huckel's rule, followed Huckel's rule. और साइक्लिक तो है ही, अब प्लेनर है क्या? तो देखिए इसके लिए मुझे नाइट्रोजन की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट चेक करनी चाहिए। तो यहां पर सिग्मा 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 और ये लोन पेयर तो डीलोकलाइज है, तो मैं इसको नाइट्रोजन पर कभी भी ये नहीं मान सकता कि ये नाइट्रोजन के ऊपर लोकलाइज्ड है, है ना। तो यहां पर three sigma zero lone pair sum कितना हो गया थ्री, और थ्री का मतलब क्या होता है sp2। ये देखिए मतलब यहां पे भी नाइट्रोजन sp2 hybridised है, लेकिन डिफरेंस क्या है as compare to pyridine, lone pair यहां पे डीलोकलाइज्ड है, तो साइक्लिक एंड प्लेनर सिस्टम यहां पर भी है, ठीक है, because all atoms including nitrogen, nitrogen ये सभी sp2 hybridised हैं। तो क्या ये aromatic है? यस, ये aromatic कंपाउंड है, ठीक है भाई, क्लियर हो गया। क्या ये पिरिडिन के रेस्पेक्ट में स्ट्रॉन्ग बेस है या वीक बेस? तो देखिए लोन पेयर तो डीलोकलाइज है, इसका मतलब ये लोन पेयर कभी भी प्रोटॉन के लिए अवेलेबल नहीं है, तो ये वीक बेस है देन पिरिडिन, ठीक है ना, because not available, readily available for H plus और एनी लुईस एसिड। तो यहां पे देखिए तीन टाइप की प्रॉब्लम है स्टूडेंट जो बनती हैं। पहला, given compound is aromatic, non aromatic और anti aromatic. Second one, hybridization state of nitrogen. अगर स्टूडेंट लोन पेयर को यहां पर ऐड कर देता तो three sigma plus one lone pair, answer गलत हो जाता। तो हाइब्रिडाइजेशन ये भी प्रॉब्लम बन सकती है। एंड third one, Lewis base, ये बेसिक कैरेक्टर शो करेगा या नहीं करेगा, तो ये बहुत ही पुअर लुईस बेस है क्योंकि लोन पेयर डीलोकलाइजेशन, डीलोकलाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। तो कुछ और एग्जांपल हेटेरोसाइक्लिक में देख लेते हैं, पहले लिख लीजिए आप। देखिए बच्चों, जैसे जो नेक्स्ट एग्जांपल है ये है फ्यूरेन। ये देखिए हेटेरोसाइक्लिक aromatic कंपाउंड है ये, क्या ये aromatic कंपाउंड है? तो देखिए यहां पर अब मुझे लगता है कि आप लॉजिक करेक्ट लगा पाओगे। तो देखो one two three four five six, ये देखिए एक लोन पेयर ऐसे रिंग में डीलोकलाइज होता रहता है ऐसे, और जो दूसरा लोन पेयर है वो हमेशा ऑक्सीजन के ऊपर रेस्ट करता रहता है। मतलब one lone pair is localize and other lone pair is delocalize. तो here one lone pair on oxygen ये लोकलाइज्ड है and other lone pair on oxygen ये डीलोकलाइज है to maintain six pi electron close shell. ये देखिए, और यही कारण है कि यहां पर हकल रूल फॉलो हो रहा है, फॉलोड हकल रूल। तो ये तो पहली कंडीशन फुलफिल हो रही है, और सेकंड कंडीशन साइक्लिक और क्या प्लेनर है क्या? तो इसके लिए इस ऑक्सीजन को अगर हम चेक करें तो यहां पे देखिए दो सिग्मा और एक लोन पेयर, क्योंकि डीलोकलाइज है, हम यहां पे ऑक्सीजन पे दो लोन पेयर काउंट नहीं कर पाएंगे। कितने काउंट करेंगे? एक ही लोन पेयर काउंट करेंगे, क्योंकि एक लोन पेयर लोकलाइज है। तो two sigma and one lone pair, sum कितना हुआ? थ्री। थ्री का मतलब क्या हुआ? sp2। तो यही कारण है ये प्लेनर सिस्टम बनाता है। तो सारे एटम इंक्लूडिंग कार्बन sp2 है, ऑल एटम्स sp2 hybridized. ये देखिए, ठीक है। तो इसका मतलब ये aromatic कंपाउंड है। तो जितने भी एग्जांपल्स हमने डिस्कस किए हैं स्टूडेंट, आपको इनमें तो एटलीस्ट गलत होने का कभी भी स्कोप नहीं होना चाहिए, आपको क्लियर होना चाहिए। इसकी जगह जैसे ये भी बहुत पॉपुलर है, देखिए इसको कहते हैं थायोफीन। ये देखिए सल्फर है ये थायोफीन, और इसमें भी लॉजिक यही है, एक जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो six pi electron close shell को मेंटेन करने में इन्वॉल्व है ऐसे। ये देखिए, इसका मतलब ये aromatic कंपाउंड होगा।
तो यहाँ पे अगर मैं सल्फर की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट निकालूँगा तो फिर वही मैं दो सिग्मा और एक लोन पेयर ही काउंट करूँगा। Two sigma one lone pair, sum three है, थ्री का मतलब sp2 होता है। ये देखिए, तो यहाँ पर one lone pair on sulphur ये localised and other lone pair on sulphur ये डीलोकलाइज्ड है। और ये डीलोकलाइज क्यों है? To maintain six pi electron close shell. ठीक है, मतलब ये हकल रूल को फॉलो कर रहा है। साइक्लिक एंड प्लेनर हमने ये पहले ही प्रूव कर दिया है, साइक्लिक एंड प्लेनर तो है ही, और इसलिए हम इसको aromatic कंपाउंड बोलेंगे। तो ये बहुत ही पॉपुलर हेट्रोसाइक्लिक aromatic compounds हैं स्टूडेंट। तो मुझे लगता है सभी स्टूडेंट को हाइब्रिडाइजेशन और एरोमेटिसिटी कैसे हमने इन मॉलिक्यूल में एक्सप्लेन करी है क्लियर हो गया। जैसे इसकी जगह आपको अगर टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन मिलता, ये देखिए टीएचएफ के नाम से पॉपुलर है ये, इसको टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन बोलते हैं, टीएचएफ। अभी अपन ने पीछे फ्यूरेन देखा था जो aromatic हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड था। क्या ये हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड है? यस, ऑक्सीजन है इंक्लूडिंग कार्बन, तो ये हेट्रोसाइक्लिक है। क्या ये aromatic कंपाउंड है? नो, ये नॉन aromatic है। तो मुझे लगता है कि अब तुमको समझ में आ रहा होगा। आप देखिए यहाँ पे कोई भी डबल बॉन्ड नहीं दिख रहा, तो कॉन्जुगेशन है ही नहीं ऑब्वियसली, नो कॉन्जुगेशन। और अगर कॉन्जुगेशन नहीं है तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन कहाँ से आएँगे, इवन टू पाई इलेक्ट्रॉन भी कहाँ से आएँगे। ऑक्सीजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन आप किसी भी कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन चेक कर लीजिए, यहाँ पे ये सारे कार्बन sp3 हाइब्रिडाइज्ड हैं, ये वाले, ऐसे ही यहाँ पर भी।
और अगर आप ऑक्सीजन की हाइब्रिडाइजेशन स्टेट चेक कर रहे हैं तो कितने सिग्मा बॉन्ड हैं, टू सिग्मा है, और ऑब्वियसली ये सारे लोन पेयर कॉन्जुगेशन है नहीं तो लोकलाइज्ड है, लोकलाइज्ड। तो सम फोर है, फोर का मतलब क्या होता है, एस पी थ्री। तो देखिए इसलिए हमने इसको बोला है non aromatic because non planar system है और नो हकल्स रूल, साइक्लिक है। ठीक है, तो मुझे लगता है हेट्रोसाइक्लिक aromatic compounds को हम कैसे आइडेंटिफाई करते हैं इस वीडियो के थ्रू आपको समझ में आ गया होगा। और अगर इनमें से कोई भी कंपाउंड आपको कभी देखने को मिल जाए तो हम कैसे एक्सप्लेन कर रहे हैं, ये aromatic क्यों है, वो आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इंफॉर्मेटिव लगा हो, तो ज़रूर लाइक करिए, अच्छे कमेंट्स करिए, और आपको अगर इसी टाइप के कुछ और इंफॉर्मेटिव वीडियो चाहिए, कोई टॉपिक पर्टिकुलर, तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं कोशिश करूंगा जितना मुझे आता है मैं आपको बताने में हेल्प करूंगा। Thank you.